शाम का टाइम हो चला है और मैं बना रही हूँ कुछ टेस्टी healthy snacks जो फटाफट से बन के हो जाएँगे रेडी। तो ये मैंने बनाए हैं Kale Chane Ke Kabab, जो हेल्दी तो होते ही हैं और साथ में इन्हें बनाना भी बहुत ज़्यादा आसान होता है। सुबह ना मैंने काले चने बनाए थे, थोड़े ज़्यादा भीग गए थे, फिर मैंने इनको रख दिया था और जैसे ही शाम हुई तो इन्हीं चनों से मैंने ये फटाफट से ये बहुत ही टेस्टी snacks बना के रेडी कर लिया। Hey everyone, welcome back to my cooking channel. तो Kale Chane Ke Kabab बनाने के लिए चनों को रात भर के लिए भिगो दिया था। सुबह फिर मैंने जब बाकी छोले बनाए ना तो इन्हें नमक डाल के बॉईल कर लिया था। तो ज़्यादा लग रहे थे, थोड़े से बच गए थे, मैंने फ्रिज में रख दिया था और अब शाम को मैंने इनको निकाल लिया है फ्रिज से और इन्हें मिक्सी के जार में डालकर इनको पीस लेंगे। एकदम से बारीक आपने नहीं पीसना है, थोड़ा सा दरदरा सा ही पीसना है, इससे इसमें अच्छा टेस्ट आएगा। और पानी नहीं डालना है, नहीं तो फिर घोल बन जाएगा, आपके कबाब बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। अब इसमें डाल रही हूँ एक प्याज, एक हरी मिर्ची, अदरक, लहसुन और खटाई के लिए मैं इसमें डालूँगी नींबू। सब चीज़ों को बारीक बारीक सा काट लेना है। तो आप ना इसमें पनीर वगैरह भी डालना चाहो तो डाल सकते हो। और ये जो मिर्ची थोड़ी ज़्यादा बड़ी थी और तीखे वाली थी, इस बार मैं लेके आई ना, क्योंकि ये बड़े वाली मिर्ची होती है ना, थोड़ी फीकी होती है और खाने में बड़ी ही अच्छी लगती है। लेकिन इस बार ये बहुत ज़्यादा तीखे वाली आ गई, तो आधी मिर्ची ही मैंने यहाँ पे यूज करी है। तो मिर्ची को काट लिया, अदरक और लहसुन को भी मैंने यहाँ पे बारीक बारीक काट लिया था। और ये लिया है मैंने फ्रेश कड़ी पत्ता, इसे भी काट लेंगे। तो आप चाहें तो यहाँ पे हरा धनिया, पालक जो भी आपके पास रखा है वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। आज मेरे पास हरा धनिया नहीं रखा था, इसलिए मैं यहाँ पे कड़ी पत्ते का यूज कर रही हूँ। यदि आप इसे ना बिना अदरक प्याज और लहसुन के बनाना चाहें तो बिना प्याज लहसुन के भी आप इसे बना सकते हो। सारी सब्जियों को मैंने डाल दिया है उसी बाउल में जिसमें हमने चने वाला मिक्सचर डाल के रेडी करा है। उसके बाद अब इसमें जाएँगे कुछ फ्लेवर मसाले। अब मैं डाल रही हूँ उसमें स्वाद के अनुसार नमक, धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर। तो आप अपने टेस्ट के अनुसार यहाँ पे चीज़ें ऐड कर सकते हो। ये मैंने डाल दिया है कस्तूरी मेथी। उसके बाद मैं डाल रही हूँ साबुत जीरा, आप चाहें तो साबुत धनिया भी डाल सकते हो। ऊपर से मैंने डाल दिया है हींग और चाट मसाला। आपने यहाँ पे गरम मसाला डालना है तो आप वो भी डाल सकते हो। जितनी फ्लेवर आपको पसंद है और जैसा टेस्ट आपको अच्छा लगता है उसी हिसाब से आपने यहाँ पे चीज़ें ऐड कर देनी है। खटाई के लिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक नींबू का रस, आप चाहें तो यहाँ पे अमचूर पाउडर भी डाल सकते हो। और दो चम्मच मैंने यहाँ पे डाला है बेसन, ताकि जो हम अपनी टिक्की बनाए ना, कटलेट बनाएं, अच्छे से उनको बाइंडिंग मिल जाए और जब हम फ्राई करें तो ये फटे नहीं। बेसन डालने के बाद इसको अच्छे से डो के जैसे गूंथ लेना है। पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपने इसमें पानी नहीं डालना है। उसके बाद हाथ पे हल्की सी चिकनाई लगा के पहले गोल गोल सी ऐसे बोल बना लेंगे और टिक्की की सेफ ही इसे दे देंगे। ज़्यादा मोटी नहीं बनाएँगे, नहीं तो बीच में से कच्ची रह जाएगी। और दोनों ऐसे ना सरपेस पे घुमा लेंगे या फिर हाथों की हथेली पे किनारियों को घुमा लेंगे ताकि किनारी अच्छे से शेप में आ जाए। ऐसे ही सारी की सारी ना पहले मैंने गोल गोल बोल बना ली थी और उसके बाद सबको टिक्की की शेप को मैंने दे दिया था। और अब इन्हें करेंगे हम सेलो फ्राई। तो बहुत ज़्यादा घी तेल हम यहाँ पे यूज़ नहीं करेंगे, बहुत ही कम मैंने यहाँ पे तेल का यूज़ करा है। आप चाहें तो इसे बिना तेल के भी बना सकते हो, सिंपल हल्का सा आप इसे बिना तेल के भी सेक सकते हो। तो एक मैंने पैन लिया है, उसमें डाल दिया है थोड़ा सा तेल और जैसे ही तेल गर्म हो गया तो मैं इसमें डाल रही हूँ हमारी ये रेडी करी हुई कटलेट। पहले मैं सोच रही थी कि सारे डाल दूँ, बट ना सारी इसमें मेरे को लग रहा था फिर एकदम से ऐसे हो जाएगी और अच्छे से पलट ही नहीं पाऊँगी, एकदम से सारी की सारी एक दूसरे के टच हो जाएगी, इसलिए चार मैंने चार चार करके ही मैंने इनको सेका था। तो जितनी आपकी एक साथ आए उतनी आपने सेक लेनी है। आंच को बहुत ज़्यादा तेज नहीं रखना है, मीडियम स्लो आंच पे ही आपने इनको क्रंची होने तक अच्छे से फ्राई करना। और जैसे ही मुझे लगा कि एक साइड से ये अच्छे से फ्राई हो गई है तो फिर मैंने दूसरी साइड से भी इनको अच्छे से सेक लिया था। और ये देखिए हमारी ये कटलेट बनके हो गई थी रेडी और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनके रेडी होती है और एकदम से हेल्दी, क्योंकि हमने इसमें बहुत ही कम घी तेल का भी यूज करा है। दूसरे बैच की भी मैंने बना के रेडी कर ली थी सेम प्रोसीजर से। लीजिए हमारा ये हेल्दी सा इवनिंग टाइम snacks बनके हो गया है रेडी। आप इसे चाय के साथ खा सकते हैं, केचप के साथ खा सकते हैं। और साथ में मैं इसमें बना रही हूँ आज फ्लेवर्ड दही। दही में मैंने डाल दिया है चाट मसाला, मैंने डाल दिया है चिल्ली फ्लेक्स, ओरिगेनो, भुना हुआ जीरा, रेड चिल्ली पाउडर। तो जैसा आपको पसंद है उसी हिसाब से आपने यहाँ पे दही में फ्लेवर ऐड कर देने, अच्छे से मिक्स कर देंगे, क्योंकि बच्चों को ना दही के साथ और केचप के साथ खाना पसंद होता है, इसलिए मैंने ये बना के रेडी कर। मैं ऐसे सिंपल ही खाती हूँ, चाय ले ली और एक ही हाथ में एक पीस ले लिया, वैसे मेरे को अच्छा लगता है केचप और दही के साथ मैं कम खाना पसंद करती हूँ। आप चाहें तो इसको ना हरी चटनी के साथ भी खा सकते हो, उसके साथ भी केक काफ़ी अच्छी लगती है। तो लीजिए आज का हमारा इवनिंग snacks बनके हो गया है रेडी। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और यदि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को करना सब्सक्राइब। और मैंने इनको दोनों चीज़ के साथ खा के ट्राई किया, दही और साथ में केचप के साथ, ये बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनी थी। तो बाय फ्रेंड्स, मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, खाते रहिए, पीते रहिए और जुड़े रहिए मेरे साथ। बाय।